में silver का एनालिसिस करेंगे कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में silver में क्या मूवमेंट देखने को मिलेगा। ये वीकली एनालिसिस रहेगा, होल्डिंग बेस रहेगा। कम से कम दो से लेकर तीन हफ्ते का कोई प्लान है तो ये एनालिसिस काफ़ी प्रॉफिटेबल होने वाला है। अभी काफ़ी दिन से silver में बाइंग देखने को मिल रही थी, बाइंग के बाद एक साइडवे ट्रेंड देखने को मिला और साइडवे ट्रेंड के बाद एक गिरावट देखने को मिल चुका है। तो आने वाले दिनों में क्या अगेन बाई की पोजीशन बनाना चाहिए या अगेन सेल की पोजीशन बनाना चाहिए? काफ़ी लोगों को काफ़ी क्वेरी होंगे कि कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मार्केट जाना कहाँ चाह रहा है और आने वाले नए 2024 में क्या प्लान लेके silver में बाइंग करना चाहिए, कंप्लीट जानकारी इस वीडियो के अंदर बताने की कोशिश करूंगा। रही बात फर्स्ट टाइम विजिट करिए, कोशिश करिए चैनल को सब्सक्राइब करने की और डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो telegram channel जरूर ज्वाइन करें। One of the best analysis, एकदम फ्री, कोई भी चार्जेस नहीं है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऐसा नहीं है कि वहाँ पे मैं इंट्राडे का लेवल्स प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो साथ ही साथ होल्डिंग का भी लेवल्स में एकदम फ्री, कोई भी चार्जेस नहीं है, बिल्कुल प्रोवाइड किया जाता है। रही बात telegram channel join करने में ध्यान में रखना, mcx stockmarketcharcha ये नाम जरूर आना चाहिए, तभी आपको ये telegram channel join करना है। और telegram channel join करने में वो लिंक आपको अनवैलिड दिखाता है या लिंक ओपन नहीं होता है तो लिंक को आप कॉपी कर लीजिए और जाके टेलीग्राम जाके पेस्ट कर लीजिए, तभी ये telegram channel आप ज्वाइन हो सकते हो। बात करेंगे अगेन आपका रिलेटेड टू क्वेरी है तो आप मुझे nine seven nine seven double seven three two one nine इसके ऊपर मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हो। बात करूंगा अभी चौहत्तर हज़ार चार सौ के आसपास क्लोजिंग हो चुका है। यहाँ पे मैंने फोर आवरली चार्ट लगाया। अभी यहाँ पे लेटेस्ट हाई की बात करूंगा तो यहाँ पे एक हाई निकल के आ रहा है और लेटेस्ट लो की बात करूंगा तो यहाँ पे एक लेटेस्ट लो निकल के आ रहा है। इस रेंज में देखोगे तो आपको क्लियर समझ में आ रहा होगा कि काफ़ी दिन से एक रेंज के अंदर आपको ट्रेड करते हुए silver देखने को मिल रहा है। अभी ये रेंज कितना पुराना है आप खुद देख लीजिए, मैं पूरा झूम आउट झूम इन कर रहा हूँ, देख लीजिए। इस रेंज के अंदर पूरा silver आप देख सकते हो। ये जो मार्च 2023 की बात करो, मार्च 2023 में लगभग लगभग इकहत्तर हज़ार तीन सौ के आसपास ट्रेड कर रहा था, वहां से इसने एक रैली दिया और लगभग लगभग 78 तक जाते हुए देखने को मिला। अभी ये अगेन यहाँ से लो किया, फिर इस रेंज में, इस रेंज में तो आप खुद देख लीजिए कितना दिन से ये ट्रेड कर रहा है। कम से कम आप खुद देख लीजिए पूरा साल खत्म होने वाला है, पूरा साल खत्म होने वाला है और सत्तर हज़ार के नीचे ज़्यादा देर तक इसने ट्रेड नहीं किया और अठहत्तर हज़ार के ऊपर इसने ज़्यादा देर तक ट्रेड नहीं किया। मतलब पूरा रेंज आप पकड़ सकते हो कि सिर्फ आठ हज़ार के रेंज के अंदर, उससे भी कम पकड़ लीजिए तो छः हज़ार के रेंज में इसने पूरे साल भर में ट्रेड किया। अभी ये जो रेंज है कितना कम रेंज में आपको silver ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। अभी काफ़ी लोगों का ये सवाल होगा कि हमको silver में पैसे बनाना कैसे है, तो सिंपल आइडिया मैं आपको बताता हूँ। सिंपल आप खुद देख लीजिए कि पूरे साल खत्म होने वाला है, इसने टोटल आठ मैक्सिमम दस हज़ार, उससे ज़्यादा रेंज इसने ट्रेड किया ही नहीं। अभी इसने कम रेंज में, जितना कम रेंज में ट्रेड करेगा उतना आपको फायदा है। अभी जो प्रीमियम देखे तो ऑप्शन वाले को तो फायदा है ही नहीं, फ्यूचर में जो ट्रेड कर रहे हैं उनके लिए फायदा है। अब यहाँ पे फायदा यह है कि टॉप से आपको ये पाँच हज़ार पॉइंट में करेक्शन मिलता है तो बाय करके चलिए, और जैसे ही वो अस्सी हज़ार के रेंज में जाता है तो आप सेल करके चलिए। सिंपल रेंज आपको निकल के आ रहा है, लेकिन ध्यान में रखना मैं आपको बाई की अपॉर्चुनिटी, आपको कोशिश करो कि बाई की पोजीशन लेने की। क्यों? क्योंकि मार्केट काफ़ी दिन से एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है तो ओवरऑल तो इसने जाना अप ही है, तो ये ब्रेकआउट जरूर देगा और जब भी ये बहुत ज़बरदस्त ब्रेकआउट देगा। क्यों?
क्योंकि लास्ट के पूरे डेढ़ साल का आप चार्ट खोल के देख लीजिए तो इसने 78 के ऊपर ट्रेड नहीं किया और नीचे इसने सत्तर हज़ार के नीचे ट्रेड नहीं किया। ओवरऑल ये दस हज़ार के रेंज में ट्रेड कर रहा है। तो 2024 में ये जब भी ब्रेकआउट देगा तो बहुत ज़बरदस्त ब्रेकआउट देगा। अभी आपके लिए क्या ऑप्शन है? आपके लिए ऑप्शन ये है कि यहाँ से मार्केट जब भी ये सत्तर हज़ार के रेंज में मिले तो बाई की पोजीशन बनाइए। इस रेंज के अंदर जब भी ये सेवेंटी फोर से लेकर सेवेंटी टू के रेंज में मिलता है तो बाई की पोजीशन बनाइए। और आने वाले दिनों में आप 2024 का मई 2024 तक का टारगेट लेके चलते हो तो कम से कम आपको यहाँ से 74 और 72 के रेंज में मिलता है तो कम से कम 84 का रेंज ये बन सकता है। तो मतलब अपसाइड की जो रैली है वो 10,000 पॉइंट की रहेगी। अब ये 10,000 पॉइंट की रैली मैं क्यों एक्सपेक्टेड कर रहा हूँ? क्योंकि यहाँ पे इसके पीछे का लॉजिक है कि पूरे साल डेढ़ साल में ये साइड में ट्रेंड किया, तो ये जब भी ब्रेकआउट देगा तो अच्छी रैली देगा, कम से कम 10,000 पॉइंट की रैली दे सकता है। तो आपके लिए अभी बाइंग अपॉर्चुनिटी कहाँ पे बनता है? तो इसके लिए जो बाइंग अपॉर्चुनिटी बनता है वो बनता है बहत्तर हज़ार पाँच सौ से लेके बहत्तर हज़ार के रेंज में बाई करके चलिए, क्योंकि इस रेंज में जब भी आया है तो इसने एक ब्रेकआउट देने की कोशिश किया। तो शॉर्ट ड्यूरेशन में आप ट्रेड कैसे ले सकते हो? तो शॉर्ट ड्यूरेशन में आप तीन तीन हज़ार पॉइंट की रैली पे आप एग्जिट कर सकते हो। दो दो हज़ार, तीन तीन हज़ार पॉइंट की रैली मिलती है तो वहाँ पे पोजीशन आप एग्जिट कर लीजिए। लेकिन लंबा रैली कहाँ तक मिलेगा? तो 84 तक आपको ये रैली मई 2024 तक आपको देखने को मिल सकता है। अभी ये सर बोलेंगे कि भैया यहाँ पे छः महीने का आप व्यू लेके चल रहे हो तो क्या इसके बीच में हमने प्रॉफिट बुकिंग नहीं करना है क्या? तो प्रॉफिट बुकिंग आप जरूर कर लीजिए। मैंने यही बोला हो कि तीन तीन हज़ार पॉइंट की आप रैली लेके चल जाइए। क्यों? क्योंकि silver ऐसे सडनली एकदम से ऊपर नहीं जाता है, उसके अंदर करेक्शन आती है, दो दो तीन तीन हज़ार पॉइंट की करेक्शन आती है, लेकिन आपको बाई साइड में बैठना है। ये मेरा प्रेडिक्शन है, मैं गलत भी हो सकता हूँ। रही बात, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एनालिसिस नहीं हूँ, जो एनालिसिस करूँगा वो हंड्रेड परसेंट सही रहेगा। ये मेरा प्रेडिक्शन है, आप खुद का भी एनालिसिस करिए तब ट्रेड लीजिए। अभी यहाँ पे सेलर्स ने क्या करके चलना चाहिए? सेलर्स के लिए काफ़ी लोग ये बोल रहे होंगे कि सेल की पोजीशन नहीं बना सकते क्या? तो सेल की पोजीशन के लिए मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, इसका जो ट्रेंड है वो इकहत्तर हज़ार के नीचे ही डाउन ट्रेंड बनता है। तो किसी को सेल की पोजीशन बनानी है तो जब तक ये सेवेंटी वन के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट नहीं करता तब तक आपको सेल की पोजीशन नहीं बनानी। सेलर्स के लिए ये लेवल्स क्रूशियल लेवल्स रहने वाले सेवेंटी वन का, तो सेवेंटी वन के नीचे ये ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो आप सेल साइड पे बैठ सकते हो। कोई जरूरी नहीं कि आपने बाई साइड में बैठना है, silver दोनों साइड पैसा देता है। सेवेंटी वन के नीचे ये ट्रेड करना स्टार्ट कर दे, क्योंकि इसका ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट है, ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन करेगा तो जब भी मार्केट ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन, जैसे आप एनजी में देख सकते हो जिस तरीके से 300 के रेंज में ट्रेड कर रहा था और जब इसने 260 के रेंज को ब्रेकडाउन कर दिया तो वो सीधा सीधा 200 के नीचे ही ट्रेड कर रहा है। हो सके silver ये 71 के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर दे तो आप सेल की भी पोजीशन नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट में पोजीशन होल्ड कर सकते हो। और डाउन साइड में जो प्रोबेबिलिटी बनती है वो रहेगी, यहाँ पे पहला टारगेट रहेगा 66 का और नेक्स्ट टारगेट डाउन साइड का रहेगा वो 62 तक भी रहेगा। लेकिन ध्यान में रखना जो लेवल्स मैंने बताया, जब तक वो लेवल्स के नीचे ट्रेड नहीं करता तब तक आपको सेल की पोजीशन के लिए सोचना भी नहीं है और ट्रेड करना भी नहीं है।
बात करेंगे अपसाइड की रैली की, तो शॉर्ट ड्यूरेशन पे ये टारगेट मेरे को दिख रहे हैं यहाँ पे शॉर्ट ड्यूरेशन पे छिहत्तर हज़ार का। छिहत्तर हज़ार कब लेवल्स आएगा? जब ये 72 के रेंज में जब ट्रेड करेगा तब आपको ये 76 का लेवल्स आपको देखने को मिलेगा और नेक्स्ट बढ़िया से बुल रन मिलेगा वो 84 तक देखने को मिलेगा। तो कंप्लीट जानकारी मैंने silver के ऊपर बताने की कोशिश किया। बात करेंगे अभी डॉलर इंडेक्स में, तो काफ़ी लोग डॉलर इंडेक्स में ट्रेड करने के लिए one of the best platform है ऑक्टाएफएक्स, कोई एक्सपायरी नहीं है, लॉन्ग टर्म वहाँ पे होल्ड कर सकते हो विदाउट एक्सपायरी। यहाँ पे बात करेंगे 23 का, तो 23 का range one of the strong support निकल के आ रहा है। तो इन द केस 23 तक आपको ये मिलता है तो बाय करके चलिए। अभी यहाँ पे 26 का जो लेवल्स है वो क्रूशियल रेजिस्टेंस है, वहाँ पे 5-6 बार गया लेकिन उसको ब्रेकआउट नहीं किया। जिस दिन इसको ब्रेकआउट करेगा तो 28 तक इसकी रैली देखने को मिलेगी। अभी ये जो रैली है वो 2024 का लेके टारगेट लेके चली रहे, कम से कम 3 से लेके 4 महीने तक आपको ये टारगेट अचीव होते हुए देखने को मिलेंगे। अभी आप खुद देख लीजिए इस रेंज में काफ़ी दिन से ट्रेड हो रहा है, अभी कुछ साइड वे रेंज, अप साइड में पच्चीस डॉलर और डाउन साइड में ट्वेंटी टू डॉलर, ये तीन डॉलर के बीच में पूरा साल हो गया उसी जोन में ट्रेड कर रहा है। तो पच्चीस डॉलर भी ब्रेकआउट करता है तो कम से कम अट्ठाईस डॉलर, ट्वेंटी एट डॉलर तक आपको silver जाते हुए देखने को मिलेगा। अभी डाउन साइड की जो रैली मिलेगी वो 23 तक मिलेगी और 22.60 के नीचे ट्रेड करने लगेगा तो फिर आप डाउन साइड ट्रेड ले सकते हो, तब तक आप डाउन साइड ट्रेड लेने की जरूरत नहीं है। तो कंप्लीट जानकारी मैंने silver के ऊपर बताने की कोशिश किया। फर्स्ट टाइम विजिट करें, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की, और डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो telegram channel जरूर ज्वाइन करें। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड किया, कोई भी चार्जेस नहीं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं वीडियो टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।